किसान साथियों Thai plant nursery YouTube channel में वीडियो देखने के लिए आप सब किसान भाइयों को स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, अभी ये आपको जो दिखा रहा हूँ, इसका नाम है three test mango. और ये जो mango है, ये थाईलैंड का वैरायटी है और ये बांग्लादेश में आके इसका नाम हुआ था three test. एक्चुअली इसका मेन नाम है चोकबामन mango, थाईलैंड चोकबामन। तो बांग्लादेश में इसका नाम three Test होने के वजह से India में भी इसका नाम three Test हो गया। और बहुत सारा लोग बोलते हैं कि ये जो वैरायटी है, इसमें थ्री, तीन टाइप का टेस्ट मिलता है। ऐसा कोई नहीं है। इसका जो खासियत है, ये कच्चा में खट्टा होता है और पकने के बाद मीठा होता है। तो इसका तीन टाइप का टेस्ट इसमें नहीं मिलता है। तो वीडियो में लास्ट तक बनी रहिए, इसका पूरा जो इसके बारे में सच्चाई है सब बता रहे हैं हम। तो ये देखिए, ये हमारा ढाई साल का प्लांट है और आप देख सकते हैं ढाई साल का प्लांट में कितना अच्छा तरह से इसमें फ्रूट आया हुआ है। आप देख सकते हैं ऊपर से नीचे तक। और इसका हाइट की बात करेंगे तो चार साढ़े चार फीट इसका हाइट हुआ है। फिर भी इसमें प्रोडक्शन देखिए कितना अच्छा प्रोडक्शन है। और मेन चीज़ जो है किसान साथियों, ये जो वैरायटी है ये सुपर कमर्शियल वैरायटी है, किसान को बचाने वाला वैरायटी। क्योंकि दूसरा जो आम का वैरायटी है जो सीजनल, तो ये भी उसके तरह है। मान लीजिए सीज़न में आपका प्लांट में फ्रूट कम आया है, तो जैसे ही इसका फ्रूट ख़त्म हो जाएगा उसके बाद फिर इस पेड़ में मोर आना चालू हो जाएगा, ऐसा वैरायटी है। तो इसीलिए ये वैरायटी को किसान को बचाने वाला वैरायटी माना जाता है। खाली ये नहीं, जैसा बनाना mango और भी कुछ वैरायटी ऐसा है जो अगर सीज़न में कम फ्रूट देगा ना तो ऑफ सीज़न में फिर से फूल आ जाता है, जैसे ही ख़त्म होता है उसके बाद तुरंत आ जाता है। मगर ये बारहमासी वैरायटी नहीं है, साल में एक बार देने वाला वैरायटी है। और अगर सीज़न में कम फ्रूट देगा तो जैसे ही फ्रूट ख़त्म होगा फिर इसमें फल देना चालू कर देगा। तो किसान साथियों, और एक चीज़ है, ये जो वैरायटी है ये कच्चा में खट्टा होता है और पकने के बाद मीठा होता है।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
और इसका मिठास का मात्रा रहता है और ट्वेंटी आपका सेवनटीन से नाइनटीन, मतलब सत्रह से उन्नीस इसका टीएसएस रहता है। और इसका कलर की बात करेंगे तो ये कच्चे में ग्रीन कलर का रहेगा, यानी हरा कलर रहेगा, और पकने के बाद येलो हो जाता है। और अभी ये जो फ्रूट है इसमें देखिए काला कलर का थोड़ा-थोड़ा ऐसा, मतलब पूरा क्लियर नहीं दिख रहा है। जैसा ये देखिए यहाँ पे एकदम कितना अच्छा और खूबसूरत लग रहा है ये वाला। मगर ये सब फ्रूट में थोड़ा हल्का हल्का ये हुआ है, उसका कारण जो है, इसको हम सही टाइम पे स्प्रे नहीं किया था, उसके कारण इसमें कलर आया है। क्योंकि हमारे पास तो बहुत सारा वैरायटी है तो देखभाल में थोड़ा स्प्रे में कभी-कभी लेट हो जाता है, इसके कारण इसमें कलर सही तरीके से नहीं आया है और क्वालिटी में हल्का चेंज हो गया। तो किसान साथियों, और एक चीज़ देखिए, ये कितना पतला पेड़ है, देखिए नीचे से ऊपर तक हम दिखा रहे हैं ढाई साल का पेड़। तो इसका जो प्लांट है ये आप अगर लगाना चाहते हैं तो हमारा नर्सरी से इसका पौधा आपको मिल जाएगा। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर इस वीडियो का स्क्रीन में भी है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहाँ से आप हमें कांटेक्ट करके इसका प्लांट मंगा सकते हैं। हम ऑल India का हर जगह में प्लांट सप्लाई करते हैं बाई ट्रेन से। तो आप लोगों को भी अगर चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट करके इसका पौधा मंगा सकते हैं। और ये चैनल पे आप पहला बार वीडियो देख रहे हैं तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए दूसरा वैरायटी का वीडियो देखने के लिए। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।